UP के कानपुर जिले में एक ऐसा मंदिर है जहां पर मंदिर की छत से चिलचिलाती धूप में अचानक पानी की बूंदें टपकने लगती हैं। बारिश की शुरुआत होते ही इन बूंदों का टपकना बंद हो जाता है। ये मंदिर UP की औद्योगिक नगरी कहे जाने वाले कानपुर जिले के भीतरगांव इलाके से ठीक 3 किलोमीटर की दूरी पर बेहटा गांव में स्थित है। इस प्राचीन मंदिर में भगवान जगन्नाथ की पूजा होती है। बताते हैं कि कई बार वैज्ञानिक और पुरातत्व विशेषज्ञों ने मंदिर से गिरने वाली बूंदों की पड़ताल की, लेकिन सदियां बीत गई हैं, इस रहस्य को आज तक कोई पता नहीं कर सका। आखिर मंदिर की छत से टपकने वाली बूंदों का राज क्या है, ये किसी को नहीं पता चला। कहा जाता है कि इस मंदिर का इतिहास 5000 साल पुराना है। इस मंदिर में भगवान जगन्नाथ, बलदाऊ और बहन सुभद्रा के साथ विराजमान है। इसके अलावा मंदिर में पद्मनाभम की मूर्ति स्थापित है। स्थानीय निवासियों की माने तो सालों से वो मंदिर की छत से टपकने वाली बूंदों से ही मानसून आने का पता करते हैं। कहते हैं कि इस मंदिर की छत से टपकने वाली बूंदों के हिसाब से बारिश भी होती है। इस मंदिर के गुंबद से जब बूंदें कम गिरी तो ये माना जाता है कि बारिश भी कम होगी। इसके उलट अगर ज्यादा तेज और देर तक बूंदें गिरी तो ये माना जाता है कि बारिश भी खूब होगी। मंदिर के पुजारी ने बताया कि इस बार बारिश कम होगी क्योंकि 2 दिन से छोटी बूंदें टपक रही हैं। जगन्नाथ मंदिर पुरातत्व के अधीन है। जैसे रथ यात्रा पूरी उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर में निकलती है, वैसे ही रथ यहाँ से भी निकाली जाती है। पुरातत्व विभाग कानपुर के एक अधिकारी की माने तो मंदिर का जीर्णोद्धार 11वीं शताब्दी के आसपास हुआ था। मंदिर 9वीं सदी का हो सकता है।